Hey guys, welcome back to my channel. Friends, सर्दियां आ गई हैं और ये सर्दियों का जो सीज़न होता है हमारे परमानेंट प्लांट्स के लिए बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है। हमारी छोटी-छोटी गलतियां भी हमारे प्लांट्स को मार सकती हैं। तो watering करना अपने प्लांट्स को एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है। सही तरीके से watering करना, कब करना, कैसे करना, कितना करना, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये होता है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे बेसिक रूल्स जो कि आपको अपने पौधों में पानी डालते हुए फॉलो करने होते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी बहुत ज़्यादा सर्दी का टाइम है तो हमें अर्ली मॉर्निंग watering बिल्कुल नहीं करनी है। सुबह सर्दी बहुत ज़्यादा होती है और बहुत ज़्यादा सर्दी में हमें पानी देना अपने प्लांट्स को बिल्कुल भी आ, सही नहीं है हमारे प्लांट्स के लिए। तो आपको इंतज़ार करना होगा थोड़ी सी धूप खिलने का, मौसम थोड़ा सा सही होने का। जैसे ही मौसम थोड़ा सही होता है आप अपने प्लांट में watering कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो था पहला पॉइंट। और फिर बात आती है कि पानी कितना देना है आपको। तो फ्रेंड्स, जब भी हमें अपने प्लांट्स को पानी देना है तो पहले मिट्टी को चेक कर लेना है। मिट्टी चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और कि अगर आपके प्लांट्स की मिट्टी पहले से गीली है तो आपको watering अवॉइड करनी है। और गीली मिट्टी में पानी आप बार-बार डालते रहेंगे तो प्लांट में जो है, प्लांट की रूट्स में फंगस लग जाएगी, रूट रॉट हो जाएगा। क्योंकि हमारे प्लांट फिलहाल सोए हुए हैं, उन्हें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। पानी सिर्फ इतना देना है जिससे वो सही सलामत बने रहें। और पानी आपको मिट्टी चेक करके देना है, जो ज़्यादा गीले हैं उनमें नहीं देना है, सूखे प्लांट में पानी देना है। धूप में रखे हुए प्लांट्स को पानी की कम ज़रूरत होती है। छाया में रखे हुए प्लांट्स को हमें कई कई दिनों तक पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो मेन बात है कि पहले मिट्टी को करना है चेक, उसके बाद देनी है watering. तो कितना पानी देना है फ्रेंड्स, तो आपको जब भी अपने प्लांट्स में पानी देना है तो फ्रेंड्स ये था रूल नंबर थ्री। आपको प्लांट्स में जब भी पानी देना है तो पानी देना है आपको भर के, चाहे आप चार दिन में दें चाहे छः दिन में दें पानी, तो पानी भर के देना है ताकि जो प्लांट के जो रूट्स हैं जो गमले में नीचे तक गई हुई हैं उन तक भी पानी पहुंच जाए। पानी आप ऊपर से डालेंगे, ड्रेनेज होल से पानी निकलेगा। इतना पानी आपको देना है ताकि सारी ही रूट्स को पानी मिल जाए। अगर आप थोड़ा सा पानी रोज़ देंगे तो वो थोड़ा-थोड़ा पानी सिर्फ ऊपर वाली रूट्स को ही मिलेगा, नीचे वाली रूट्स हमारी ड्राई रह जाएंगी और ड्राई होकर हमारी रूट्स बिल्कुल ही ख़राब हो जाएंगी और प्लांट्स आपका मरना स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अब है रूल नंबर फोर, जो कि है कि आपको अपने प्लांट्स को शावर करना है या नहीं करना है। करना है तो कब करना है, और कैसे करना है। तो फ्रेंड्स, गर्मी में तो हम अपने प्लांट्स को जब भी पानी देते हैं तो शावर करते ही हैं, लेकिन सर्दी में बिल्कुल उसका अपोजिट करना है। हमें अपने प्लांट को शावर एक तो बहुत ज़्यादा कम करना है, रोज़ाना नहीं करना है। बहुत ज़्यादा ठंड में आप रोज़ पौधों को नहलाएंगे तो उनके ऊपर जमा हुआ पानी जो है वो ठंडा हो जाएगा और उसके बाद आपके प्लांट को वो नुकसान पहुंचा सकता है। तो आपको क्या करना है फ्रेंड, जब आपके प्लांट्स गंदे हो जाएं तो आपको शावरिंग करनी है दोपहर के टाइम, जब धूप खिली हो उस टाइम आप अपने प्लांट पे शावर करेंगे तो जब शाम का टाइम होगा उस टाइम बहुत ज़्यादा ठंड होगी, उससे पहले पहले आपके प्लांट के जो पत्तियों का पानी है वो सूख जाएगा और फिर वो आपके प्लांट को नुकसान नहीं करेगा। और जो भी आपके इंडोर प्लांट्स हैं उनको तो आपको शावर से अवॉइड करना है, सिर्फ गीला कपड़ा करना है और पत्तियों को आपको पोंछ देना है। तो ये हो गया रूल नंबर फोर। चलते हैं फिफ्थ की तरफ। तो फ्रेंड्स, पानी हमें अपने प्लांट्स को देना है ताज़ा। जैसे हम सर्दियों में ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पी सकते हैं, उसी तरीके से हमारे प्लांट्स भी बहुत ज़्यादा ठंडे पानी को सहन नहीं कर पाएंगे। हमें देना है अपने प्लांट्स को ताज़ा पानी। अगर आपके पास हैंड पंप है, समरसीबल लगा हुआ है, उनका पानी आप दें बिल्कुल ताज़ा चला के तो वो बेस्ट है। अगर ऐसा नहीं है तो आप थोड़ा सा चाहे तो गीज़र का पानी मिला के एक बकेट में एक मग गर्म पानी मिला के उसको ताज़ा करके भी अपने प्लांट्स में डाल सकते हैं, या फिर धूप में रख दे पानी को, कुछ देर रखा रहने के बाद उसका टेम्परेचर जब थोड़ा सा सही हो जाए उसको आप अपने प्लांट्स में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इन बातों का आपको रखना है ध्यान ताकि आपके प्लांट्स हेल्दी बने रहें बहुत ज़्यादा सर्दी में भी। तो फ्रेंड्स, ये था पानी देने के कुछ रूल्स। कैसे लगे आपको, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। कोई क्वेश्चन हो तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरी वीडियोस देखते हैं, आपको मेरी वीडियोस अच्छी भी लगती हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन को कर लें प्रेस, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं, मिलते हैं किसी और वीडियो में ऐसी ही किसी अच्छी सी इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, हैप्पी gardening.